ओम सिरीगनी स्राइन अमदोस्तू एश्ट्रो समाधन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 अक्टूबर शुक्रवार के रासी फल के बारे में कीह दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पर पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए शुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज कुछ राजनितिक लोगों से मुलाकात आपकी लोग प्रियता को बढ़ाएगी साथ ही जन संपर्क का दाइरा भी विस्थ दित करेगी संतान की तरफ से उनके करियर को लेकर आज कोई सुब समाचार आपको मिल सकता है आपका सिद्धान्तवादी दरश्टिकॉन समाज और धार्मिक इस्थल में आपको सम्मान जनक उपादी प्रदान करवा सकता है साती धार्मिक और आध्यात्मिक गत्य वीदियों में आज आपका महत्पपूर्ण योगदान रहेगा प्रॉपर्टी संबंदित कोई रुका हुआ काम पूरे हुनी की आज संभाव ना है दोस्तो आज के दिन का समय आपको अच्छे बुरे की समझ दे रहा है साती भग्य और संतान संबंदित कामों में भी सुविधा प्रॉदान कर रहा है आपका विवेक और आधर्स वादी स्वभाव आपके लिए आज महत्पपूर्ण उपलब दियां दिलाएगा दोस्तो आज ग्रह इस्तिती आपके लिए काफी संतोस जनक है जो लोग आपके खिलाफ थे आज वही आपके पक्ष में आएंगे और संबंदों में भी काफी सुदार आएगा सभी काम आज सांतिपूर्ण तरीके से संपन होते हुए चले जाएंगे दोस्तो भावुकता की बजाए वेवारिक दस्टिकोन आपके कामों में सायक रहेगा आपकी सकारात्मक वे संतुलित सोच आपको आगे बढ़ने और अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में मदद करेगी दोस्तो घर में किसी धार्मिक उत्सव के आयोजन की भी आज योजना बनेगी आप दोबारा से अपने आपको तरोताजा महसूस करेंगे साथ ही रुकी हुई बड़ी पेमेंट आज मिलने से आर्थिक इस्तिती में काफी हद तक सुधार आजाएगा जिससे आपको काफी सुकून मिलेगा और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों किसी भी प्रकार की उधारी से आज दूर रहें धनके लेंदेन संबंदी कारें करने से छल या धोके के आप सिकार हो सकते हैं कोई भी काम करने में ज़्यादा सोच विचार में समय ना लगाएं इससे समय आपके हाथ से निकल सकता है सामाजिक रिस्तों को मदूर बना कर रखना आवश्चक है कभी कभी कुछ नकार अत्मक पुरानी बातें दुबारा उठ सकती हैं जिसकी वजह से आप अपने मनोवल में काफी हद तक कमी महसूस करेंगे अपने स्वयभाव को पोजेटिव बना कर रखें दोस्तों इस बात का भी आपको ध्यान देने की आवश्चक्ता है कि आपके सरल स्वयभाव का कुछ लोग नाजायज फायदा उठा सकते हैं जिससे आपकी मन इस्तिती कुछ विचलित हो सकती हैं दूसरों के मसले सुल जाने में आपके कई महत्पपूर्ण काम भी रुख सकते हैं दोस्तों किसी के साथ कोई वादा किया है तो अवश्य पूरा करें नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड़ सकती हैं और कुछ लाबदायक मोके भी आपके हाथ से निकलने की आज संभाव ना हैं दोस्तों साती सात दिखावे की प्रवर्ती से भी आप दूर रहें इस समय धन संबंदी कुछ नुकसान दायक इस्तितियां प्रतीत हो रही हैं इसलिए किसी भी प्रकार के निवेश को आज फिलाल टाल दें संपत्ती संबंदित विवाद के मामलों में भी ध्यान रखें कि भाईयों के साथ संबंद खराब ना हो बच्चों की गतिविदियों पर ध्यान रखने की अतियावशक हैं उनकी कुछ गलत आदते या संगत उन्हें परिसानी में डाल सकती हैं उन्हें शकारात्मक कारों में व्यस्त करना अतियावशक हैं जो उनके भ घर का माहौल अनुशासित और आज खुशन मा रहेगा प्रेम संबंदों में मर्यादा बना कर रखना आवशक है आपकी समस्याओं को सुल्जाने में आपके जीवन साथी वे बच्चों का पूरा शयोग रहेगा जिससे आपका आत्म विश्वास काफी अच्छा बना हो दोस्तो नजवी के जिस्तेदारों से मेल मिलाप और घूमने फिरने का आज प्रोग्राम बन सकता है जिससे घर परिवार में वातावरन खुसनमा और सुकत बना रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कार रहे इस्थल पर लिए गए ठोस निर्णे बहतरीन साबित होंगे और कामियाबी भी आपको वश्य मिलेगी आज मार्केटिंग तथा पेमेंट कलेक्ट करने जैसे कारों में समय अधिक व्यतीत करें शेयर वे रिस्क प्रवर्ती वाले कामों से दूर रहें आपके साथ छल या धूका धड़ ौसकती है नोकरी में किसी प्रकार की स्थान परिवर्तन या तबादली की भी आज इस्तितियां बन रही है कार्रे इस्थल पर किसी पडोसी के दौरा लड़ाई जगड़े जैसी इस्तिति बन रही है कुछ कानोनी या निवेस संबंदित जटिलताओं का भी आज आपको सा हो सकें दोस्तों वैवसाइक प्रतिष्ठान में अनुबवी और परिवार के वरिष्ट जनों की अनुमती और सहमती से कार्य करने से काफी समस्यें आसानी से हल हो जाएंगी धन के लेन देन संबंदित कार्य में अचानक से कोई लाबदाइक इस्तिती आज बनेगी जिससे आप बदलाव सम्मंदित योजनाएं बना रहे हैं उन सभी पर अमल करने का आज उचित समय नहीं हैं इस समय अपनी अधिक्तम उर्जा निवेस सम्मंदित कार्यों में लगाएं वर्तमान गतिविदियों पर अपना ध्यान केंदिर्ट करें आपके लिए बहतर रहेगा दो दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु फिर भी दिन चरिया को वेवस्तित बना कर रखना आपके लिए अतियावशक है इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजाना यो मुठी अखंडित चावल लें, जो आप एक मुठी चावल लेंगे, वे तूटे नहों, बिल्कुल साबित होने चाहिए, अखंडित नहीं होने चाहिए, अन्यता आपको इसका सुवफल नहीं मिलेगा, जो आप इस नानादी से निर्वत्र हो जाएं, एक मुठी साबुत सुवफलों को मा लक्षमी का इस वनर करते हुए, बहते हुए जल में प्राहित कर दें, और साथ साथ अपनी मनों काम नए मांगे, या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही, मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होकर, आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे, जो भी आपके जीवन समस्त करेंगे, और आपको ऐसा करने से जल्द ही विसेश लाब प्राप्त होगा, दोस्तों मा लक्षमी का इसरवाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य रिखें, और वीडियो को लैक करना ना भूलें, धन्यवाद